SNLIVE, सच सबसे आगे।
सिवान में नहीं थम रहा अपराध। दिन दहाड़े अपराधियों ने CSP संचालक को मारी गोली। दिन प्रतिदिन अपराधी बेखौफ होकर दे रहे बड़े बड़े घटना को अंजाम। सो रही है जिला पुलिस। इस वक्त की बड़ी खबर सिवान से आ रही है। बता दें कि सिवान में इन दिनों आपराधिक घटनाएं दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। एक बड़ी खबर सिवान के अंदर से निकलकर सामने आ रही है। आपको बता दें कि अंदर के गणार के पास एक CSP संचालक को अपराधियों ने दिन दहाड़े गोली मारकर घायल कर दिया है। स्थानीय लोगों की मदद से घायल CSP संचालक को सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उनका इलाज चल रहा है। घायल CSP संचालक की पहचान भरौली निवासी बाबूलाल यादव का 36 साल का बेटा हरेंद्र यादव बताया जा रहा है। घटना के संबंध में बताया जाता है कि CSP संचालक हरेंद्र यादव हुसैनगंज ब्रांच से पैसा लेकर भरौली अपने CSP केंद्र जा रहे थे, तभी 3 की संख्या में अपराधियों ने उन्हें भीखपुर और गणार के पास गोली मारकर घायल कर दिया। घटना के संबंध में बताया जाता है कि गोली उनके जांघ में लगी है। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है और अपराधियों ने इस घटना को अंजाम देकर सिवान पुलिस के सामने एक बड़ी चुनौती खड़ी कर दी है। हाल ही में हमने देखा था कि स्वर्ण व्यवसायी को गोली मारकर मौत के घाट उतार दी गई थी। अब एक बार फिर एक CSP संचालक को गोली मारकर घायल कर दी गई है। हाल ही में पत्रकार को भी गोली मारी गई थी। अब सिवान पुलिस के सामने बड़ी चुनौती है कि कैसे इन अपराधियों पर लगाम लगाई जाए। Bureau report, SN live news.
देश और दुनिया की ऐसी ही खबरों को पाने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। और हाँ, अगर आप वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने कमेंट जरूर।